आज का हमारा टॉपिक रहेगा प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो एनालिसिस और की फैक्टर। ये भी मार्जिनल कॉस्टिंग में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टर्म्स है। तो देखिए यहाँ पर प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, तो यहाँ पर अगर किसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉफिटेबिलिटी हमें चेक करनी है, उसके लिए मार्जिनल कॉस्टिंग में प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, जिसको हम पीवी रेशो भी कहते हैं, को यूज़ किया जाता है। प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो है क्या? ये एस्टेब्लिश करती है relationship between contribution and the sale value, और इस रेशो को हम ज़्यादातर परसेंटेज के रूप में जो है दिखाते हैं। तो इसका जो फॉर्मूला है वो है हमारा पीवी रेशो का कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय सेल। अब देखिए, अगर आपको कंट्रीब्यूशन क्वेश्चन में गिवन है तो आप सीधा सा कंट्रीब्यूशन यूज़ करेंगे और सेल यूज़ कर लेंगे, पर हो सकता है कि कंट्रीब्यूशन आपको डायरेक्ट गिवन ना हो, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आप सभी जैसे कि पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं कि कंट्रीब्यूशन निकालने का हमारा फॉर्मूला है सेल माइनस वेरिएबल कॉस्ट। तो हमारे पास आ गया कंट्रीब्यूशन और उसको हम डिवाइड करेंगे सेल से, तो हमारे पास पीवी रेशो आ जाएगी। अगर ये रेशो हमें परसेंटेज के रूप में निकालनी है तो इनटू में हम हंड्रेड जो है वो कर देंगे। और एक और फॉर्मूला इसका हो सकता है वन माइनस वेरिएबल कॉस्ट। यहाँ पर हम ये मान के चलेंगे कि जो हमारी सेल है अगर वो वन है और अगर उसमें से वेरिएबल कॉस्ट जितना भी है और डिवाइडेड बाय सेल, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि इस रेशो को जो है कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल रेशो भी कहा जाता है। और इसको जो है हम यूज़ करते हैं क्या देखने के लिए कि अगर ये रेशो जो है चेंज, हम ये देखते हैं कि कंट्रीब्यूशन में कितना होता है जब हम अपनी चेंज करते हैं सेल में, और उसका क्या इफ़ेक्ट आता है उस सेल में इफ़ेक्ट होने से कंट्रीब्यूशन में क्या चेंज आया, और फिर उस कंट्रीब्यूशन में चेंज का प्रॉफिट के ऊपर क्या जो है इफ़ेक्ट आया। कोई भी अगर इंक्रीज़ होता है कंट्रीब्यूशन में, जैसे कि हमने पहले भी देखा, क्योंकि जो कंट्रीब्यूशन है वो होता है फिक्स्ड कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट या फिर सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट। तो कंट्रीब्यूशन अगर बढ़ेगा तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा और कंट्रीब्यूशन अगर कम होगा तो प्रॉफिट भी जो है वो कम होता है। इसीलिए हमारे पास एक और फॉर्मूला जो है वो रहता है पीवी रेशो कैलकुलेट करने का, change in profit divided by change in sale, या हम कह सकते हैं change in contribution divided by change in sale. क्योंकि जो पीवी रेशो है वो यही देखता है कि अगर मान लीजिए आप अपनी सेल को कम या ज़्यादा करते हैं तो उसकी वजह से कंट्रीब्यूशन में जो चेंज आया तो उस चेंज का प्रॉफिट के ऊपर जो है क्या इफेक्ट आता है। तो ये भी फॉर्मूला आपको याद रहना चाहिए, change in contribution divided by change in sale और change in profit divided by change in sale. ठीक है, यहाँ पर कंट्रीब्यूशन जो है वो प्रॉफिट को ही एक तरीके से दिखा रहा है। एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि सेल्स जो है वो टू लाख रुपीज़ है और वेरिएबल जो है वो आपका one lakh twenty thousand cost है, फिक्स्ड कॉस्ट आपका फोर्टी थाउज़ेंड है। तो पीवी रेशो आप निकाल सकते हैं। टू लाख में से आपने वन ट्वेंटी माइनस किया, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट आपका क्या बचेगा? एट्टी थाउज़ेंड, जो कि किसके बराबर है? कंट्रीब्यूशन के बराबर। फिर उसको आपने सेल से डिवाइड किया तो ये पॉइंट फोर आता है और अगर आप इंटू में हंड्रेड कर देंगे तो फोर्टी परसेंट जो है हमारा यहाँ पर रहेगा। तो ये जो है, जो ये रेशो है, ये बिजनेस को desired level of output calculate करने में और प्रॉफिट कैलकुलेट करने में कि अगर आप एक क्वांटिटी में सेल करते हैं तो कितना प्रॉफिट जो है वो आपको होगा, उसको फाइंड आउट करने में हेल्प करती है, जिसको हम इस तरीके से जो है यूज़ कर सकते हैं और इसके थ्रू हम वेरिएबल कॉस्ट भी निकाल सकते हैं। अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट निकालना है तो variable cost is equal to sale one minus P V ratio, जो कि हमने ऊपर में भी जो है आ, हमारा ये जो फॉर्मूला था इसके थ्रू जो है हम अपना वेरिएबल कॉस्ट इस फॉर्मूले को यूज़ करके निकाल सकते हैं। इन्होंने यहाँ पर देखिए निकाल करके भी दिखाया है। अगर मान लीजिए पीवी रेशो हमारे पास गिवन है तो हम जो है अपना वेरिएबल कॉस्ट निकाल सकते हैं और इस तरीके से जो है हम पीवी रेशो को कई सारे जो है आइटम्स निकालने के लिए जो है यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लो जैसे इन्होंने यहाँ पर एग्जांपल लिया कि अगर एक परसेंट ऊपर वाला ही एग्जांपल लेके हम चले, हमारे को वेरिएबल कॉस्ट गिवन नहीं है, ठीक है, तो हमने वो निकालनी है, पर हमारे पास यहाँ पर पीवी रेशो है या पीवी रेशो का परसेंटेज है, एक ही बात लगाइए, परसेंटेज में लेंगे तो फोर्टी परसेंट होगा, जो कि अभी हमने ऊपर देखा ये, और अगर हम ऐसे सिंपल लेके चलते हैं पीवी रेशो तो ये होगा। अब हमने ये फॉर्मूला पढ़ा था कि वन में से अगर आप वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दे और सेल कर दे, डिवाइड डिवाइड कर दे सेल से, तो वो पीवी रेशो है। पर हमारे पास अब पीवी रेशो भी है, सेल्स भी है, वन तो है ही फॉर्मूले में, वेरिएबल कॉस्ट अगर हमें निकालना हो तो हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। वन में से हमने पॉइंट फोर माइनस किया तो वो पॉइंट सिक्स बचा हमारे पास, तो ये पॉइंट सिक्स जो है ये वेरिएबल कॉस्ट है सेल का, और अगर इसको परसेंटेज में बोले तो ये सिक्सटी परसेंट होगा, अगर ये फोर्टी है तो ये सिक्सटी रहेगा। इसका मतलब ये है कि हमारा जो पीवी रेशो है और जो हमारा वेरिएबल कॉस्ट है उन दोनों का जो इक्वल होता है वो सेल के इक्वल होता है, होता भी है क्योंकि हम सेल में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तब हमारा जो है कंट्रीब्यूशन आता है, और कंट्रीब्यूशन को यूज़ करके ही तो हमने पीवी रेशो जो है वो निकाला। अब हमारे पास सेल जो है वो गिवन थी तो उसका सिक्सटी परसेंट हमारे पास कितना हो गया, वेरिएबल कॉस्ट वन ट्वेंटी। तो इस तरीके से जो हमारा पीवी रेशो है उसको हम कई सारे चीज़ों के लिए यूज़ जो है वो कर सकते हैं। पहला जो तरीका है पीवी रेशो कैलकुलेट करने का, हमने देखा कि सीधा सा है कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय सेल, ठीक है, उसको आप परसेंटेज में भी निकाल सकते हैं, पर अगर आपको वो चीज़ें ना गिवन हो, आपको अगर चेंज इन कंट्रीब्यूशन दे रखा है तो आप उसको डिवाइड करके चेंज इन सेल से निकाल सकते हैं पीवी रेशो। अगर आपको चेंज इन प्रॉफिट गिवन है तो आप चेंज इन प्रॉफिट को डिवाइड करके चेंज इन सेल से आप जो है निकाल सकते हैं। और ये देखिए, ये जो हमारे पास फॉर्मूले होते हैं ना, इनमें से अगर एक दो तीन, तीन में से अगर हमारे पास कोई दो फिगर होगी तो हम मिसिंग फिगर निकाल लेंगे। commerce के स्टूडेंट हैं तो इतना आप समझते होंगे। और यहाँ पर देखिए एक दो तीन और पीवी रेशो को भी अगर हम ले तो यहाँ पर भी इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। यानी कि जब हमें आ, किसी फॉर्मूले में अगर हम तीन आइटम यूज़ करें और दो आइटम गिवन है तो हम तीसरी जो है वो निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा की फैक्टर, ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। यहाँ पर ये कहते हैं कि की फैक्टर वो फैक्टर होता है जो किसी बिजनेस के डिसीजन मेकिंग में बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है और बिजनेस का प्रॉफिट क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, ये जो है की फैक्टर इसमें एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और हम ये कह सकते हैं कि की फैक्टर जो है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि बिजनेस क्या डिसीजन मेकिंग करेगा। अब ये जो की फैक्टर की प्रॉब्लम है ये ज़्यादातर तब क्रिएट होती है जब कोई बिजनेस एक से ज़्यादा प्रोडक्ट जो है वो बना रहा हो। और अब यहाँ पर जब एक से ज़्यादा प्रोडक्ट बन रहे हैं तो कौन सा हमें प्रोडक्ट ज़्यादा बनाना है, कौन सा प्रोडक्ट हमें कम बनाना है, उसके लिए हमारी जो हेल्प करता है वो है कंट्रीब्यूशन, कि कौन सा हमें प्रोडक्ट मिक्स चूज़ करना है वो हेल्प करता है हमें कंट्रीब्यूशन। तो यहाँ पर कंट्रीब्यूशन जो है हम की फैक्टर के साथ यूज़ करके डिसीज़न करते हैं कि कौन सा जो है हमें प्रोडक्ट कम बनाना है, कौन सा प्रोडक्ट हमें ज़्यादा बनाना है। और की फैक्टर जो है ये वो इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसकी वजह से जो हमारा प्रोडक्शन है वो अफेक्ट होता हो। मतलब इस अगर की फैक्टर इतना इम्पॉर्टेंट है, हमने उस पर ध्यान नहीं दिया तो हमारा प्रोडक्शन जो है उसमें किसी ना किसी तरीके की रुकावट हो जाएगी। और ये ज़रूरी नहीं है कि की फैक्टर एक ही हो। प्रोडक्शन में जिन जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है उनमें से कोई भी फैक्टर जो है की फैक्टर का रूप जो है ले सकता है, रोल प्ले कर सकता है। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर हमारी सेल जो है, जितनी भी सेल एट प्रेजेंट है, अगर हमें लगता है हम कितने मर्जी सोर्स लगा लें उससे ज़्यादा हमारी सेल नहीं बढ़ सकती, तो हमारी सेल जो है वो की फैक्टर कंसीडर की जाएगी। इसी तरीके से अगर हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, प्रोडक्ट बना रहे हैं और हमें लगता है कि हमारी मशीनें इससे ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं बना सकती, तो वहाँ पर जो हमारा की फैक्टर होगा वो प्रोडक्शन, और अगर मशीन उससे ज़्यादा नहीं बना सकती तो वो मशीन हो जाएगी। अगर हमारे पास शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल है तो वहाँ पर हमारा की फैक्टर जो है वो शॉर्टेज हो जाएगा। हो सकता है कि हमारे पास जो लेबर है, लेबर भी उससे ज़्यादा लेबर हम यूज़ ना कर पाए या हमें उससे ज़्यादा लेबर ना मिले, हम दो प्रोडक्ट बना रहे हैं पर जितनी लेबर है उसी से काम चलाना पड़ेगा, हमारे पास लेबर नहीं आएगी, तो वहाँ पर की फैक्टर हमारा लेबर हो जाएगा। अब हम की फैक्टर को यूज़ करके कैसे अपने प्रॉफिट को बढ़ाए, उसमें जो है हमें कंट्रीब्यूशन हेल्प करता है। कंट्रीब्यूशन हम वहाँ पर की फैक्टर के साथ निकालते हैं, जैसे कि कंट्रीब्यूशन को डिवाइड करके देखेंगे की फैक्टर से, फिर हम डिसीजन लेंगे कि हम कौन सा प्रोडक्ट जो है वो बनाए। तो यहाँ पर एक मोटी सी बात ये हुई कि की फैक्टर वो लिमिटिंग फैक्टर है, वो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जिसके बेसिस पे डिसीजन मेकिंग जो है बिजनेस को करनी पड़ती है। अगर वो एक से ज़्यादा प्रोडक्ट बना रहा है कि कौन से प्रोडक्ट को उसको ज़्यादा बनाना चाहिए, कौन से प्रोडक्ट को कम बनाना चाहिए, और वहाँ पर भी हमारे की फैक्टर अलग-अलग रहते हैं। कई बार मशीन की फैक्टर होती है तो कई बार लेबर की फैक्टर होती है, कई बार रॉ मटेरियल की फैक्टर होता है। इसके लिए हम इलस्ट्रेशन जो है देखिए सिक्स करेंगे। एक company manufactures and markets three product, तीन प्रोडक्ट बनाती है A B C. All three products made from the same set of machine, same मशीनों से बनते हैं। Production is limited by machine capacity, यहाँ पर की फैक्टर मशीन कैपेसिटी को बनाया गया। From the data given below indicate priorities of A B C, हमने बताना है कि भाई आपको कौन सा प्रोडक्ट मिक्स बनाना चाहिए, यानी कि प्रोडक्ट ए की कितनी यूनिट बनाए, बी की कितनी यूनिट। अब डिसीजन मेकिंग में कौन हेल्प करेगा, कॉन्ट्रीब्यूशन। कॉन्ट्रीब्यूशन को डिवाइड करके देखेंगे की फैक्टर से। अब देखिए जो हमें प्रोडक्ट गिवन है, raw material cost per unit, direct labour cost per unit A B C की, other variable cost per unit, selling price per unit, standard machine time required per unit, ये भी हमें गिवन है। और यहाँ पर मशीन को इन्होंने बनाया। नीचे फिर ये कह रहे हैं कि ये जो है, in the following year company faces extreme shortage of raw material. फिर बाद में रॉ मटेरियल की भी प्रॉब्लम आई और ये देखा गया कि three four K G five K G of raw material are required for one unit. अगर आप ए बी सी की बनाएंगे पर यूनिट आपको थ्री फोर के जी, ए के लिए थ्री, बी के लिए फोर, फाइव और सी के लिए फाइव के जी रॉ मटेरियल की ज़रूरत है। तो आप किस तरीके से जो है अब यहाँ पर डिसीज़न लेंगे। अब हम डिसीज़न लेने के लिए वही है कि अपना फॉर्मूला यूज़ करेंगे, कंट्रीब्यूशन को डिवाइड करके देखेंगे की फैक्टर से। तो अब जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो हमारी मार्जिनल कॉस्टिंग है, मार्जिनल कॉस्टिंग में हम क्या करेंगे कि मार्जिनल कॉस्टिंग में वे-, हम वेरिएबल कॉस्ट को लेकर के चलते हैं। तो रॉ मटेरियल पर यूनिट हमारा वेरिएबल कॉस्ट है जो, अ, वेरी कर रहा है raw material, direct labour, variable cost उन्होंने खुद ही दे रखी है। तो तीनों की हमने देखी कि कितनी हमारी जो है वेरिएबल कॉस्ट आ रही है। एक की आ रही है three point zero five, B की आ रही है four point two zero, C की आ रही है फाइव पॉइंट फोर सिक्स। फिर हमने कंट्रीब्यूशन निकाला, सेल हमें गिवन था ऊपर, उसमें से माइनस किया वेरिएबल कॉस्ट को, तो हमारे पास कंट्रीब्यूशन आ गया। पीवी रेशो भी आप निकाल सकते हैं, सी अपॉन में एस इंटू में हंड्रेड आपका पीवी रेशो आ जाएगा। अब हम देखेंगे contribution per minute of standard machine time. अब देखिए मशीन टाइम जो है वो आपको गिवन था, मशीन टाइम आपको गिवन था, ये रहा था मशीन टाइम 39 मीटर कि आप बना सकते हैं कितना रिक्वायर्ड टाइम पर यूनिट में। तो यहाँ पर हमने वो निकाला। अब देखिए जो हमारा कंट्रीब्यूशन है और जो मशीन है, ए के केस में इसने कहा था हमें 39 मीटर 20 मीटर बी में, एट ट्वेंटी एट मीटर सी में, तो हमने की फैक्टर से डिवाइड किया और ये हमारा जो है आंसर आ गया। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बी जो है वो सबसे फेवरेबल है अगर हम उसकी ज़्यादा यूनिट बनाए, और बी के बाद हम किसकी यूनिट बनाए, सी की, फिर ए की। अगर हमारा की फैक्टर होता रॉ मटेरियल, तो यहाँ पर भी हमारा कंट्रीब्यूशन है और उसको हम, हमें रॉ मटेरियल की केजी गिवन थे उससे डिवाइड करके देख रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा रॉ मटेरियल के हिसाब से सबसे ज़्यादा यूनिट हमें बनानी चाहिए ए की, फिर हमें बी की और फिर हमें सी की। तो की फैक्टर हमें डिसीजन लेने में हेल्प करता है अगर हम एक से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाते हैं कि किस प्रोडक्ट को हमें कम बनाना चाहिए, किस प्रोडक्ट को हमें ज़्यादा बनाना चाहिए।